हेलो स्टुइटेंट्स वेलकम टू पीडी सेंट्रलेकेडमी ओनना कलास हम लोग प्लांट स्लाइब के वारे में पढ़ रहा होरे अब है जांज पढ़ेंगे रूट के बारे में कि डाय बॉल ख्यूंते हैं कि क्या डात हैं यह उसने अदा करता है तो रूट हम आपने मता है दिना दा पार्ट प्लांट वीच ग्रोज बिलो दा ग्राउंड इसकार्ड रूट पार्ड वान जो भूमी के नीचे ग्रोफ करता है उससे हम क्या करते है चैस यह पी इपकरेंट व्यून विग्षानम ग्रेंख करता है उससे हम वहाइए रूट है रूट वीच ग्रोज विलो ग्राउंद विलो कार्ड होता है नीचे और ग्राउंद कार्ड होता है भूमी जो भूमी के नीचे ग्रोज करें उसे हम कहते हैं रूट रूट रूट्स आर एंड इप्वोर्टेट पार्ट्स पार्ट प्लांट जो रूट्स होते है ना वो महत्पूल भाग होते हैं पौदे का और यह अलग अलग अकार और अलग अलग अक्रिती के भी होते हैं रूट्स आर डीपरेंड डीपरेंड सेफ एंड साइज जो रूट्स होते हैं वो अलग अलग अकार और अलग अक्रिती के होते हैं अब हम देखते हैं रूट्स के कितने टाइप्स होते हैं ताइप्स और रूट्स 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 आर और टू टाइप्स रूट्स जो होते हैं वर टू टाइप्स के होते हैं एक तो होते हैं आप और एक होते हैं फाश रूट अप देखें यहां पर हम पीछर पहले सी बना दिए आप इसको देखिए कि टैप रूट कौन सा है और कौन सा फाश रूट है यह है और फाश रूट का इसा नहीं है नहीं है जितने सारी सब स्मॉल श्मॉल रूट्स निकले हुए है और सब इकवल दिख रहा है इसमें कोई भी आपका में पूर्ट नहीं है तो फिकर आप देख लिए उसके पास हम डेफिनीशन भी देदे जाएंगे तो पहला होगे आपका टैप अर दूसरा होगे आपका फाइवर्स रूट आप इसलिके इसलिके थोड़ी भी करबड़ होती है इसका और निकलने लगता है यह टैप रूट है और यह फाइवर्स रूट है अब हम चालते है टैप रूट का डैफिनीशन टैप रूट घुट के रूट है और अब है यह शट है यह फिर लूट है टैप रूट है ओट रूट अफ गश्टेम अफ ए प्लान इच कार्ड टैप रूट टैप रूट सेडल सेडल का अर्फोत है कई सेडल और थीन इस पतले पतले सेडल थीन रूट ग्रोईंग फ्रोब दा में रूट दा में रूट यहां पर लिखे हैं कि इस सिंगल में रूट होता है अब जानते हैं कि किस प्लांट में टैप रूट आपको दिखने को मिल सकते हैं तो आप बलसम का प्लांच देखे होंगे हीविकोस का प्लांच देखे होंगे बीन का प्लांच यह सब के प्लांच में आपको टैप रूट दिखने को मिलता है कि अब हम चाले की फाइबर के बारे करें टैप उटाब समझ गए इस मिल्ट होता है और जीकी साइब शाइब के पत्ली रूट निकले होते हैं और में फाइबर सुट में आपको देखनें कंदेखें आपको देखनें के ज़ Richards देखनें हैं Fibre's root, the number of small roots growing from the end of the estate. जो Fibre's root होते हैं, छोटे छोटे छोटे, आप इसकते सारे छोटे छोटे दूर्स होते हैं, वो तारे सिली वे सिली तार लिख ले होते हैं, ग्रोफ करते राते हैं, उसे अब बोलते हैं, Fibre's root. लाइक एच, लाइक एच, ग्रास, ओनियन, गार्लिक, एटीसी, हैव, Fibre's root. Fibre's root, जो आपके ग्रास होते हैं, ओनियन होते हैं, गार्लिक होते हैं, इन सब के पोदों में आपको Fibre's root दीखने को मिलता है, इन सब पोदे के पास Fibre's root होते हैं, तो आपको समझने आ गया, टैप root और Fibre's root. अब आप जानेंगे, रूट का क्या कारी होता है, पोदों में किस प्रकार अपनी भूमी का निभाता है, इसके बारे में हाँ जानेंगे. फॉलसर, F-U-N-C-T-I-O-N-F, फॉलसर का अठ होता है, कारी, फॉलसर का अठ क्या होता है, कारी, फॉलसर का रूट, रूट का कार्य, रूट सार, फिक्सेस, दपलाट, तूदा, तूदा, सोयर, इसका पहला क्या कारी होता है, रूट सो होता है, वो पोद्यों को मिट्टी से फिक्स करके रखता है, मिट्टी से क्या करता है, फिक्स करके रहता है, दूसरा इसके क्या कर रहता है, प्लाट, नीड वार्य का अठ ऑ्या, जो पौजे होते हैं उनको वाइटल और मिन्रस की मिट्टी से जरवत होती है यह क्या करता है जो रूट्स होता है रूट्स टेक दीज टेक दीज एंड सप्लाई एंड सप्लाई देम अप अप लीज अड एस्टेब को अग्या और करते हैं मिट्टी से तो रूट्स होते हैं सप्लाई करते हैं लीज को आपकी आइस्टेम को सप्लाई को सप्लाई कर देते हैं ये क्या होगएं यह होगे आपके लिटा कार. को थे बर रोटस? सॉन रोटस. का स्टॉर फूर्ड कुछ फॉड़ से होते हैं वह आपके फूर्ड को आश्टॉर करके रगते हैं आश्टॉर फूर्ड प्रीईवरेट बाईदे, प्लाण कुछ जो रूट्स होते हैं वह आपकी पॉदु द्वारा बोजन बनाएगे उसको एस्टोर करके लगते हैं तो यह रहा हमारे रूट्स वाटार रूट्स एंड टाइप अपर रूट्स और पंसनल रूट्स तो आज के लिए अतना ही नेप्स वीडियो का आँद देखेंगे एस सूट के बारे में That's all, thank you